हलो दोस्तों नमस्कार स्वागेत से भी का हमारे वीडियो में अच्छ वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने जो है जितने भी मुबाइल में अपली केशन होता है तो उसको एक एक साथ करके जो है डेलिट करते हैं तो आपका काफी समय लग जाता है तो उसके मैं बताऊंगे कि आप यहां एक Children जो है आप डेट कैसे कर सकते हैं तो की दिदोस्तो हमारे जो है हर तरीका के अपलीकेशन होता है तो उस positiv करना क्या है कि दोस्तो बीडियो को लाइक और चैनल का सब्सक्राइब कर तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं मेरे स्क्रीन पे करना क्या है हमारे जो मॉबाइल में बहुत सारे एप होते हैं जो की काफी दिन मनलब इस्टाल रखते हैं पुराने एप तो जो मतलब जो है वो अपडेट मांगते हैं तो बहुत सारे हमारे भाई बंदों जो नहीं जानते हैं तो मैं उनका बताऊँगा क्योंकि अपडेट अगर आप नहीं करेंगे तो अच्छे से नहीं चलेगा और अच्छे से उपरक नहीं करेगा और सिलो चलेगा और मोबाइल का स्टोरेज भी काफी भर जाता है तो उसके लिए आपको अपने प्लेश्टोर में चले जाना है तो चले मैं आपको प्लेश्टोर में जाके दिखा देता हूं कैसे आप जो है सब यह को जो है अपडेट कर उपसित पाएंगे तो अपन कर लेता हूं और लेकाश्टोर में धैयर करने के बाद दूस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे यहां पर कोई भी आप सर्च कर लेता हूं जैसे मैं गूगल पर तो देख सकते हैं दोस्तों मेरा पेटियम जो इन इस्टाल है तो यहां पर देख सकते हैं कि यह अपडेट मांग रहा है तो अगर आप चाहते हैं तो यहां से भी आप अपडेट पर अगर किलिक करेंगे तो यह update हो जाएगा और अगर आप चाहते हैं कि एक साथ हमारे जो है जितने भी phone के apps हैं वो एक साथ update हो जाएगा तो उसके लिए सबसे पहले आपको back आजाना है और back आने के बाद यहाँ पर आपको एक icon दिखेगा तो इस पर आपको touch कर देना है इस पर touch जैसे ही करेंगे तो आपको बहुत सारा option आजाएगा तो आपको यहाँ पर एक option दिख जाएगा manage app and device तो manage app and device वाले option पर आपको click कर देना है तो जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर एक option आपको सोह जाएगा updates तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा 37 updates जो है pending में है अलब कि 37 updates जो है मां नग रहे हैं तो क्योंकि दोस्तो अपडेट अगर नहीं करेंगे तो phone में problem होता है चलने में slow चलता है और इससे battery भी दोस्तों जो है काफी यूश हो जाता है और phone गरम भी होता है तो यह update की हो जासे होता है कभी-कभी तो दोस्तों यहाँ से आपको जो है update कर देना application का यूज करते हैं उसमें भी नए features या new update के बारे में आपको जानकारी मिलेगी तो यहां से आप देख सकते हैं कि update all का option है तो आप इसी पे अगर आप टैप कर देंगे update आल वाले पे तो देख सकते हैं दोस्तों कि आपका एक साथ जो है update होना start हो जाएगा और अगर आप आप यहां से cancel कर देंगे दोस्तों तो यहां से पूरे cancel हो जाएंगे तो अपडेट पर आप कर देंगे दोस्तों तो automatic update हो जाएगा तो फ्रेंड आपको यह वीडियो कैसा लगा comment में जरूर बताएं और हाँ से mobile से जोड़ी जनकारी के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें दोस्त कर दोस्तों तो